उत्तर प्रदेश राज्य सरकार की पहली कार्यकाल जब पूर्ण हुआ था और 2022 में जब विधानसभा चुनाव हुआ था तो उस समय मीडिया को एक इंटरव्यू के दौरान राज्य के मुख्यमंत्री ने ये स्टेटमेंट दिया था कि उत्तर प्रदेश में भर्तियाँ ज़रूर होंगी, लेकिन किसी के दबाव में नहीं होंगी। उस स्टेटमेंट को लगभग दो साल बीत चुके हैं। दिनांक 9 फरवरी 2024 यानी शुक्रवार कल के दिन उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा विधान परिषद में एक स्टेटमेंट दिया गया है शुक्रवार को, जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। सरकारी स्कूलों में 40 लाख विद्यार्थी बढ़े। अगर आरटीई मानक के हिसाब से हम लोग कैलकुलेट करने की कोशिश करें कि इन 40 लाख बच्चों को पढ़ाने के लिए कितने टीचर्स की रिक्वायरमेंट होगी, तो इसको आरटीई मानक के हिसाब से 30 छात्रों पर एक शिक्षक की रिक्वायरमेंट होती है परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में। 30 से मैं डिवाइड कर देता हूं तो संख्या आ जाती है एक लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस। ये ऐसे, अ, संख्या को रिप्रेजेंट कर रहा है जो कि टीचर्स रिक्वायर्ड होंगे इन बढ़े हुए 40 लाख बच्चों को पढ़ाने के लिए। आज से दो दिन पहले उत्तर प्रदेश राज्य सरकार में बेसिक शिक्षा मंत्री जी के द्वारा विधानसभा में एक प्रश्न का जवाब देते हुए ये उत्तर दिया गया कि उत्तर प्रदेश के परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में स्वीकृत टीचर्स की जो पद है वो है चार लाख सत्रह हजार आठ सौ छियासी, ठीक है। और इसके सापेक्ष जो टीचर हैं और जो प्रिंसिपल हैं उनके पद जो खाली हैं उनकी संख्या बताई गई थी पचासी हजार एक सौ बावन। साथ ही साथ ही जो परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में छात्र संख्या है उनकी संख्या बताई गई थी एक करोड़ पांच लाख छह हजार तीन सौ उन्यासी, जिसमें कार्यरत जो वर्किंग टीचर हैं उनकी संख्या बताई गई थी तीन लाख बत्तीस हजार सात सौ चौंतीस। और इस हिसाब से छात्र शिक्षक अनुपात बताया गया था इकतीस अनुपात एक, यानी इकतीस बच्चों को पढ़ाने के लिए एक शिक्षक अभी अवेलेबल है उत्तर प्रदेश में। सरकारी विद्यालयों की बात की जा रही है। वहीं परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में शिक्ष-, शिक्षा मित्रों की संख्या जो है वो बताई गई एक लाख सैंतालीस हजार सात सौ छाछठ। और अगर शिक्षा मित्रों को भी टीचर्स के साथ ऐड कर लिया जाए तो फिर छात्र शिक्षक अनुपात हो जाता है इक्कीस अनुपात एक का, और मानक कितना है तीस अनुपात एक का, यानी अनुपातिक, अ, रिप्रेजेंटेशन में नौ टीचर्स ज़्यादा सरप्लस में हैं। अब अगर हम लोग शिक्षा मित्र और टीचर्स जिनकी संख्या क्रमशः एक लाख सैंतालीस हज़ार सात सौ छाछठ शिक्षा मित्र बताया गया है सरकारी आंकड़े के हिसाब से, और वर्किंग टीचर्स जो कि ऑन रोल हैं उनकी संख्या बताई गई थी तीन लाख बत्तीस हज़ार सात सौ चौंतीस। इन दोनों आंकड़े को अगर हम लोग जोड़ देते हैं तो जिस प्रकार से सरकार बता रही है चार लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ शिक्षा मित्र और टीचर्स को मिलाकर के संख्या है। अब ये जो चार लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ संख्या हमारे पास आ रही है, मैं क्या कैलकुलेट करना चाह रहा हूँ, मैं ये कैलकुलेट करना चाह रहा हूँ कि जो सरकार बोल रही है कि इकतीस, इक्कीस अनुपात एक के हिसाब से हमारे पास टीचर सरप्लस है, तो मैं ये कैलकुलेट करना चाह रहा हूं कि कितने टीचर सरप्लस हैं। इससे हमें ये अनुमान लगाने में आसानी होगी कि आने वाले निकट भविष्य में कितने वर्षों तक शिक्षक भर्ती को लेकर के राज्य सरकार इसी प्रकार से गुमराह कर सकती है।
यहाँ पर देखिए ये टीचर्स की संख्या आ गई। अब इसमें हमें 30 से मल्टीप्लाई करना होगा, यानी कि जो टोटल आप संख्या देख पा रहे होंगे 30 से मल्टीप्लाई करने के बाद से जो हमारे पास टीचर्स अवेलेबल हैं वो इतने बच्चों को पढ़ाने के लिए पूरी तरीके से सफिशियंट है आर टी ई ई दो हज़ार नौ मानक के हिसाब से। अब सरकार ने जो बच्चों की संख्या बताई थी उसको इसमें से माइनस करते हैं। सरकारी आंकड़े के हिसाब से एक करोड़ पाँच लाख छः हजार तीन सौ उन्यासी इतने बच्चे हैं, छात्र हैं जो कि इनरोल्ड हैं। एक बार फिर से कैलकुलेट कर लेते हैं। देखें, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, एक करोड़ पाँच लाख छः हजार तीन सौ उन्यासी, ठीक है। तो यहाँ पर इतने बच्चे आ गए, इतने बच्चों की संख्या रिप्रेजेंट कर रही है। ध्यान से देखिएगा, उनतालीस लाख आठ हजार छह सौ इक्कीस। ये जो संख्या आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे ये ऐसे बच्चों की संख्या रिप्रेजेंट हो रही है जिनको पढ़ाने के लिए सिस्टम में अभी से ही टीचर अवेलेबल है, लेकिन ये बच्चे इनरोल्ड नहीं है। सीधे सा इसका मतलब ये हो गया। अब अगर मैं इसमें 30 से भाग दे देता हूं तो इसका मतलब ये हो गया कि हमारे पास टीचर्स कितने सरप्लस में हैं उनकी संख्या आ जाएगी। आप स्क्रीन पर देख लीजिए, एक लाख तीस हजार दो सौ सत्तासी टीचर्स जो हैं वो सरप्लस में हैं। सरकारी आंकड़े के हिसाब से एक लाख तीस हजार दो सौ सत्तासी टीचर परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में सरप्लस में हैं। आपके मन में ख्याल आएगा कि ये चीज़ें आखिर हो कैसे रही हैं। छः साल में ना कोई भर्ती आया, ना कोई आउटसोर्सिंग हो गई प्राथमिक में, शिक्षा मित्र पहले से सिस्टम में वर्किंग थे, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के आधार शिक्षा मित्रों का समायोजन रद्द हुआ था और दो बड़ी भर्तियों में उसको अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में कंप्लीट करने के आदेश दिए गए। तो आखिर ये चीज़ें हो कैसे रही हैं, टीचर सरप्लस में कैसे जा रहे हैं, इसके बारे में जानना और समझना आपके लिए बेहद जरूरी है। क्योंकि आज के दौर में आंकड़े तो बहुत हैं, लेकिन उन आंकड़ों को एनालाइज करने की जिम्मेदारी मीडिया ने आपको दे रखी है, क्योंकि मीडिया आपके मुद्दे को कभी भी उठाएगा नहीं। मीडिया सिर्फ ये दिखा रही है कि कांवड़ यात्रा पर किस प्रकार से राज्य सरकार के द्वारा फूल वर्षा की जा रही है, लेकिन मीडिया तब चुप हो जाती है जब उन्हीं बेरोजगार युवाओं की मांग को लेकर के जब रोजगार की मांग की जाती है तो किस प्रकार से लाठी बरसाई जाती है। तो आपको इन आंकड़ों को खुद एनालाइज करना है और खुद चीज़ों को समझना है कि जो चीज़ें आपको दिखाई जा रही हैं और जो चीज़ें एक्चुअल में हैं उनमें कितना बड़ा गैप है, कितना डिफरेंस है। जब सरकार के फेवर में आंकड़े रहते हैं तो उसको जोर शोर से ढोल पीटा जाता है मीडिया के माध्यम से, लेकिन जब आंकड़े उसके फेवरेबल नहीं होते हैं सरकार के तो उन सभी आंकड़ों को छुपा लिया जाता है। स्क्रीन पर आप एक आंकड़ा देख पा रहे होंगे जो कि सरकारी वेबसाइट से ही लिया गया है। एक लाख उनतालीस हजार शिक्षकों के पद खत्म किए गए। कैसे ये खत्म हुआ, आप यहाँ पर वर्षवार इसका आंकड़ा देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश में स्वीकृत पदों की संख्या सात लाख उन्नीस हजार तीन सौ निन्यानवे थी दो हज़ार बीस इक्कीस में, ठीक है। दो हज़ार इक्कीस बाईस में भी इतना ही था, लेकिन दो हज़ार बाईस तेईस में ये आंकड़ा घट करके पाँच लाख उन्यासी हजार छह सौ बाईस रह गया। ध्यान से देखिए, पाँच लाख उन्यासी हजार छह सौ बाईस केवल रह गया था।
और अब ये आंकड़ा बताया जा रहा है चार लाख सत्रह हज़ार आठ सौ छियासी। यहाँ पर आपको खुद तय करना है कि प्रत्येक वर्ष जब सरकार दावा कर रही है कि हमारे पास बच्चों की संख्या लगातार बढ़ोतरी हो रही है, तो मीडिया को ये प्रश्न पूछना चाहिए कि जब आपके पास बच्चों की संख्या लगातार बढ़ रही है तो आरटी मानक तो ये कहता है कि छात्र शिक्षक अनुपात के हिसाब से उनको पढ़ाने के लिए ज़्यादा टीचर्स की रिक्वायरमेंट होगी, आप टीचर्स के पद को लगातार कम करते जा रहे हैं, तो फिर ये मानक पूरा कैसे हो रहा है? साथ ही साथ मीडिया को यह भी प्रश्न पूछना चाहिए कि आरटीई मानक ये कहता है कि शिक्षा मित्र और अनुदेशकों को छात्र शिक्षक अनुपात में आप काउंट नहीं कर सकते, फिर कानून का उल्लंघन क्यों हो रहा है, क्यों शिक्षा मित्र और अनुदेशकों को काउंट किया जा रहा है? ये आंकड़ों का खेल बेरोजगारों को उसी प्रकार से गुमराह किया जा रहा है जिस प्रकार से 2022 में किसानों की आय दुगनी हो चुकी है, 100 स्मार्ट सिटी बन चुके हैं, बहुत सारे लोग इन 100 स्मार्ट सिटी में बस भी चुके हैं। अब ये सभी चीज़ों को आपको खुद एनालाइज करना है और एक पढ़े लिखे वोटर्स की तरह वोट करना है कि आने वाले कम से कम पाँच वर्षों तक आपको ये ना मनाल रहे कि मीडिया आपके मुद्दों को नहीं उठा रहा है। अगर मीडिया, देखिए मीडिया आपसे है, आप मीडिया से नहीं है, तो उस हिसाब से आप खुद अपने आप को रिप्रेजेंट करना होगा कि क्या चीज़ें देश दुनिया में चल रही हैं, उनको एनालाइज करके आप खुद वोट करिए ताकि कोई आपको गुमराह ना करे और उस हिसाब से कम से कम आपको एक ये रहे, तसल्ली रहे कि हाँ पढ़े लिखे लोगों को आपने वोट किया है। और निश्चित तौर पर ये आंकड़ों के खेल में जिस प्रकार से उलझा करके युवाओं के भविष्य के साथ खेला जा रहा है, पिछले छः साल से भर्ती नहीं आई फिर भी टीचर सरप्लस में है, वो सभी आंकड़े निश्चित तौर पर आपको खुद एनालाइज करने की जरूरत है। उम्मीद करता हूं कि चीज़ें आपको कुछ हद तक क्लियर हुई होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।